दोस्तो Vivo Z1 Pro launch हो चुका है इंडिया में और कुछ दिनों बाद यानि कि 15 जुलाई को launch होने वाला है Realme X तो आज के इस वीडियो में हम compare करने वाले है Realme X को Vivo Z1 Pro के साथ तो दोस्तो बने रहिएगा इस वीडियो में दोस्तो आपसे एक request है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को like कीजेगा और subscribe कीजेगा और दोस्तो कमेंट भी कीजेगा आपका एक like और एक comment हमें बहुत ज्यादा motivate करता है कि हम आपके लिए बहतर से बहतर वीडियो बना सकेए तो दोस्तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे Vivo Z1 Pro में मिलने वाले डिस्पले की तो इस फोन में जो डिस्पले दिया गया है वो है 6.53 इंच का Full HD plus IPS LCD डिस्पले जिसका aspect ratio है 19 by 5 by 9 का इसमें जो resolution दिया गया है वो है 1080 इंटीच games다면 or Realme X में दिया गया है Full HD plus AMOLED दिस्पले जिसका resolution ए 10 stereo 2340 मेगा पिक्सल का और इसका aspect ratio है 19 x 5 x 9 का इसका जो size है वो है 6.53 inch Realme X में दिया गया है in-display fingerprint scanner जबकि Vivo Z1 में जो fingerprint scanner है वो phone के back panel पर दिया गया है और Realme X में आपको मिलता है Corning Gorilla Glass 5 का production Vivo Z1 Pro में जो processor दिया गया है वो है Qualcomm Snapdragon का 712 processor जो 10 nanometer की technology पर based है और इसकी जो clock disk speed है वो है 2.3 GHz की यहाँ पर जो GPU दिया गया है वो है Adreno 616 और Realme X में जो processor दिया गया है वो है Qualcomm Snapdragon का 710 processor जो run करता है 2.2 GHz की frequency पर और यह processor based है 10 nanometer की technology पर और इसमें जो GPU दिया गया है वो है Adreno 616 Vivo Z1 Pro में दी गई है 5000 mAh की काफी बड़ी बैटरी जिसको अठार वाट की fast charging का support मिला हुआ है जबकि Realme X में जो battery दी गई है वो है 365 mAh की जो Vogue 3.0 fast charging को support करती है दोनों ही phone run करेंगे Android 9 पर और दोनों ही phones में दिया गया है 3.5 mm का audio jack और USB type C port अब बात कर लेते हैं camera की तो Vivo Z1 Pro में दिया गया है triple rear camera setup जिसमें primary camera है 16 megapixel का जिसका aperture है f1.8 और जो secondary camera है वो है 8 megapixel का wide angle lens जिसका aperture है f2.2 और साथ में जो तीसरा camera दिया गया है वो है 2 megapixel का depth sensor जिसका aperture है f2.0 Vivo Z1 Pro में आपको देखने को मिलता है 32 megapixel का selfie camera जो आपको punch hole display में नज़राता है Realme X में आपको मिलने वाला है dual camera setup और इस phone में जो primary camera है वो है 48 megapixel का जिसका aperture है f1.7 इसके साथ जो secondary camera है वो है 5 megapixel का जिसका aperture है f2.4 Realme X में दिया गया है pop-up selfie camera जो है 16 megapixel का जिसका aperture है f2.0 अब बात कर लेते हैं दोनों phones के price की तो Realme X का जो price है वो स्टार्ट होगा लगबग 16-17,000 रुपे से और Vivo Z1 Pro का जो price है वो स्टार्ट होता है 14,990 रुपे से दोस्तों I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार